आज हम बनाएंगे दिवारी स्पेशल एक और महारास्रीन स्नाक रेसिपी शंकरपाली या हिंदी में से शक्करपारा कहते हैं जो बनाने में बहुत ही आसान है बहुत कम इंग्रेडिंट्स पे बन जाता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है तो चल्ये बनाते हैं शंकरपाली या शक्करपारा शंकरपाली या शक्करपारा बनाने के लिए हमने लिया है ये 2 कप मैदा या All-Purpose फ्लान या पानी oil for deep frying pinch of salt 1 cup घी या clarified butter 1 cup शकर तो चलिए बनाते हैं शंकरपाली या शकरपाल हमने ग्यास आउन कर लिया है पैन में डालेंगे ये 2 cup पानी डालेंगे ये शकर मिक्स कर देंगे ये ये एक का घी या ख्लारिफाइड बटर और ये सॉल्ट जैसे शुगर डिजॉल्व हो जाए और ये कुबाल आजाए हम गैस बन करें हम कंटिलियूस स्टर करते हुए शुगर को मैट करेंगे शुगर पूरी तरह से डिजॉल हो गया है हम गैस आप कर देते हैं और इस मिक्स्चर को ठंडा होने के लिए रख देंगे हम इस मैदा को इस प्लेट में निकाल लेंगे हम इस शुगर सिरप को इस मैदे में मिक्स करेंगे और इसका डौग उनाएंगे हमने शुगर सिरप के साथ इस आठे को गोल लिया है आठे के हम बॉल्स बनाएंगे और इसे रोटी के दरब बेलेंगे हम इस बॉल को अब रोटी के दरबेलेंगे हम आड़ेंगे हम आड़ेंगे मिस मिल्स करेंगे वरूब करीं करीं यह यह कर करीं अब ये शंकरपाली स्पून जो है इसके साथ ये कट करेंगे हमने इसे डायमंड शेफ में कट कर लिया है अब हम इसे दीफ राइ करेंगे हम इस पीसेस को अलग कर लेंगे और इसे दीफ राइ करेंगे कडाई में हमने तेल गरम कर लिया है हम शंकरपाली को लो फ्लेम में फ्राइ करेंगे हम इसे पलटे हुए दूसरी तरफ भी फ्राइ कर लेंगे हमारा ये शंकरपाली फ्राइ हो गया है इसी तरह हम बाकी शंकरपाली भी बेल के इसे फ्राइ कर लेंगे हम इसे एब्सोर्बेंट पेपर पर निकाल लेंगे हमारा ये शंकरपाली ये शंकरपारा तयार है हमने ये छोटे और बड़े दोनों साइज के शंकरपाली तयार कर लिया है अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो तुस तो जरूर ट्राइ करिये इस वीडियो को नीचे हमने detailed method of preparation और ingredients दे वहें हमारे वीडियो को लाइक और शेर करिये हमारे चानल को subscribe परिये and for more such recipes please visit our website Vijayansrecipes.com thanks a lot for watching see you in our next video